सत्ताईस पिछले माह के सत्ताईस तारीख को जरमुंडी में एक घटना घटी थी, जिसमें अपराध कर्मियों द्वारा वहाँ एक हत्या कर दी गई थी और उस हत्या में जो शामिल थे उन लोगों को की गिरफ्तारी हुई है और इसमें हम लोगों ने काफ़ी अच्छा काम किया है। दुमका पुलिस के द्वारा लगातार दबाव के कारण इसमें जो कि सरेंडर किए हैं। वहाँ पर पहले भी टीम बना के दबिश दिया गया, जिसमें दीपक चौधरी उर्फ टेका और अभिषेक सिंह उर्फ बिट्टू सिंह, उन लोगों के द्वारा हथियार उनके पास बरामद हुआ था। उसके आधार पर एक कांड दर्ज किया गया जमशेदपुर में, जिसमें उनको जेल भेजा गया है। और साथ ही साथ उनके स्वीकारोक्ति बयान में जिन लोगों का नाम आया उस पर काफ़ी दबिश बनाया गया। दुमका के द्वारा जमशेदपुर में टीम लगातार छापेमारी कर रही थी, जिससे जिसके फलस्वरूप नामजद अभियुक्त एक उत्तम महतो है, उसने भी अपने पुराने कांड में आत्मसमर्पण किया है। साथ ही साथ लगातार दबिश दिया गया। तो इस क्रम में हम लोगों ने दो लोगों को जो कि कन्फेशन में आया था नाम, उनको पूछताछ के लिए लाया। पूछताछ के बाद स्पष्ट हुआ कि वो लोग भी शामिल थे उसमें, फिर फलतः उनकी गिरफ्तारी हुई है। और इस तरह से कुल मिला के दो लोगों की गिरफ्तारी दुमका पुलिस के द्वारा किया गया और एक सरेंडर हुआ है और दो लोगों को जमशेदपुर पुलिस ने नामजद केस किया है और उनको जेल भेजा है। इस तरह कुल पाँच लोगों की संलिप्तता अभी तक सामने आई है।
ये जो दोनों पकड़ में आए सर।
अमरनाथ जी जिनकी हत्या हुई है, वो उन लोगों का गैंग वार जैसा जमशेदपुर में है, अलग अलग ज़मीन के कारोबार से जुड़े हुए थे, तो उसमें आपसी रंजिश था ज़मीन विवाद को लेके कि कौन वर्चस्व कायम करते हैं। तो एक राजा शर्मा नाम करके एक नामजद अभियुक्त है, उसके साथ इन लोगों का काफ़ी अदावत चल रहा था और उसी के ग्रुप के लोग आदमी थे। और लोगों द्वारा बताया गया जो भी पकड़ाए हैं कि अमरनाथ के द्वारा उनको हिदायत दी गई थी, बराबर धमकी दिया जा रहा था राजा शर्मा को कि अंजाम बुरा होगा। तो इसी की तरह ही लोग गिरोह में आप, आपस में समझौता किया, आपस में बैठ के ये लोग तय किए कि अमरनाथ को अब रास्ते से हटाना होगा। इसी क्रम में ये श्रावणी मेला में वो अपने परिवार के साथ अमरनाथ आए हुए थे पूजा करने, तो उसी में इन लोग को सूचना मिला। उसके बाद उन लोग घात लगाकर योजनाबद्ध तरीके से उसकी हत्या की है।
गोली किसने चलाई?
गोली विशाल सिंह ने चलाई है और भी लोगों का नाम आया है जो इसमें अभी अजीत मंडल है।
हत्या हत्या बासुकीनाथ में हुई दोनों मारने वाले और मरने वाले दोनों गैंगस्टर हैं। जमशेदपुर कितने टोटल शामिल है अपराधी?
देखिए, इसमें अभी तो पाँच लोग आए हैं और एक राजा शर्मा छठा व्यक्ति इसमें जो है कि अभी फरार चल रहा है, जिसका हम लोग लगातार जो है उस पर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और उसके बाद उसकी भी गिरफ्तारी के पश्चात अगर और भी कोई तथ्य आएंगे तो हम लोग उस पर और आगे बढ़ेंगे। फिलहाल छः लोगों का संलिप्तता इसमें मिल रहा है, और भी कोई अगर तथ्य नए आएंगे, चूँकि ये अनुसंधान अंतर्गत है, <clears throat> अनुसंधान के क्रम में अगर कोई बात आते हैं तो फिर और हम लोग आगे आपको बताएंगे इसमें।
अपराधियों द्वारा वाहन का भी इस्तेमाल किया गया, वो उसकी बरामदगी हुई है क्या?
नहीं, अभी वाहन हम लोग को मिला नहीं है। ये सब राजा शर्मा के नाम पर ये लोग बोल रहे हैं कि उन उन लोग को दिया था, सब अलग अलग भाग गए। तो अब उसका गिरफ्तारी के बाद फिर हम लोग उस वाहन को भी ढूंढेंगे और उसको भी इसमें जो घटना में प्रयुक्त हुआ है उसको हम लोग जब्त करेंगे।
सर जो गिरफ्तारी हुई
अपराधियों का अपना संबंध रहता है कि इनसे उठना बैठना है उनका, वो तो अलग बात है, लेकिन प्राइमा फेसी जिनके साथ जो विवाद है सभी ने कन्फेस कर रहा है कि राजा शर्मा को मारने का धमकी दिया। अपराधियों का किसी किसी के साथ उठना बैठना हो सकता है उनका उनका व्यक्तिगत अपना जिनके साथ रहे, लेकिन अगर संलिप्तता जिनकी रहेगी, अनुसंधान चल रहा है, अगर इसमें और भी कोई लोग शामिल होंगे तो निश्चित तौर पर हम लोग उनको भी कानून के दायरे में लाएंगे।
बाकी जो फरार हैं गणेश सिंह वगैरह, क्या इनका भी नाम?
देखिए, अभी तक तो उनका किसी तरह का कन्फेशन में कोई जिक्र नहीं हुआ है और हम लोग अगर साक्ष्य मिलता है तो साक्ष्यानुसार कार्रवाई करेंगे। अभी तक कोई ऐसा साक्ष्य हम लोग को बरामद नहीं हुआ है।
क्या क्या बरामद?
में घटना में प्रयुक्त एक पिस्टल और तीन जिंदा गोली और सात खोखा घटनास्थल के पास मिला था और भागने के क्रम में ये लोग पिस्टल जो है वो फेंके थे, उसको हम लोग बरामद किए हैं और बस अभी यही मिला है।